techlagao anganwadi को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा दें।
आप सभी आंगनवाड़ी बहनों को नमस्कार। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि पोषण ट्रैकर में अटेंडेंस एक्टिविटी कैसे भरनी है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर आपने पोषण ट्रैकर को अभी तक अपडेट नहीं किया है तो प्ले स्टोर पर जाकर पोषण ट्रैकर को अपडेट कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे तो अपडेट आ चुका है पर आपको ऐप में अपडेट लिख के नहीं आ रहा है। तो मैंने जो है एक वीडियो डाली थी, मैंने अपना ऐप अपडेट कर लिया है, आप भी कर लीजिए। आज जैसे कि मंडे है, 9 जनवरी की तारीख है 2023, मंडे का दिन है। तो पोषण ट्रैकर चलिए सबसे पहले ओपन करते हैं। जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे A W C status open कर देंगे, यहाँ से ओपन कर देंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। यहाँ से A W status open save हो जाएगा। अब अटेंडेंस एंड मॉर्निंग स्नैक और एच सी एम ये जो होता है इसको भरने चलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा होगा, यहाँ पे डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस डेली ट्रैकिंग पे जाएंगे। यहाँ अटेंडेंस, मॉर्निंग स्नैक्स और एच सी एम का ऑप्शन आ रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे तीन कॉलम दिखेंगे, अटेंडेंस, मॉर्निंग स्नैक्स और एच सी एम। तो सबसे पहले तो यहाँ से आपको अटेंडेंस नहीं भरनी है। ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है इस पे टिक मत करिएगा, क्योंकि बच्चों के लिए तो ये बंद है केंद्र, है ना, तीन वर्ष से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए। तो इस पे आपको टिक नहीं करना है। टिक किस पे करना है आपको, मॉर्निंग स्नैक्स और एच सी एम वाले पे। चलिए मैं आपको एक बार टिक करके दिखाती हूँ। ऐसे करके आप सभी टिक कर लेंगी। उसके बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, इस पे सबमिट कर देंगी। उसके बाद एक्टिविटी पे जाएंगे हम। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको एक्टिविटी दिखेगा, इस पे जाएंगे। एक्टिविटी में आपको दो दिखेगा, एक पर्सनल हाइजीन का, एक प्री स्कूल एजुकेशन का। यहाँ पे दोनों का बॉक्स दिख रहा है, इस पे भरेंगे। ये देखिए यहाँ से ये काम कर रहा है। कल तक जब मैंने ओपन किया था तो ये एक्टिविटी वाला कॉलम फिल नहीं हो रहा था। यहाँ पे जो बॉक्स आपको दिख रहे हैं ये फिल नहीं हो रहा था। बहुत सी बहनों को ये दिक्कत आ रही होगी, तो कृपया करके आप अपना पोषण ट्रैकर ऐप ही अपडेट कर लें, क्योंकि उसी की वजह से जो एक्टिविटी वाला कॉलम है वो काम नहीं करेगा। फिर उसके बाद यहाँ से डन कर देंगे। डन करने के बाद यहाँ से बैक चलते हैं। तो जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया, एक्टिविटी वाला कॉलम पूरी तरह से अच्छी तरह से काम कर रहा है। कल जब मैंने ओपन किया था तो वो काम नहीं कर रहा था। आप, आप में से बहुत सी बहनों का वो काम नहीं कर रहा होगा, बहुत से में टिक नहीं हो रहा होगा, तो ऐसे करके आप टिक कर लेंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए।